नाम डॉक्टर सतीश एस पटेल है। मैं अहमदाबाद गुजरात से हूँ और हम लोगों ने इफ़को Nano Urea का वेजिटेबल प्लांट में कैसे ग्रोथ होता है अच्छा उसके लिए हमने छोटा सा प्रयोग किया है। हमने टमाटर, बैंगन, मिर्च में उसका स्प्रे लगा के एक महीने तक उसका ऑब्जर्वेशन किया है। उसमें जो न्यूट्रिएंट की कमी है वो भी कमी दूर हो जाती है, प्लांट हरा हो जाता है। स्प्रे सीधा माइक्रो न्यूट्रिएंट जो होता है उसके अंदर वो सीधा वनस्पति के पौधे के पेशी के अंदर जाके सीधा असर करता है, उससे बहुत बढ़िया फ़ायदा होता है। पंद्रह दिन के अधिक समय में उसका ग्रोथ बढ़ने लगता है, फ्लावरिंग अच्छा आता है, फ्रूटिंग अच्छा आता है, पौधे में हरा पौधा दिखने का दिखने के लायक लगता है और अच्छी फसल मिलती है। Nano Urea से सीधा पौधे को फ़ायदा मिलता है। दानेदार यूरिया के सामने उसका बहुत निम्न उपयोग होता है। वनस्पति वृद्धि और उसका जो पेशी में नाइट्रोजन स्रोत संपूर्ण मिलता है, पर्यावरण अनुकूल उत्पादन मिलता है, किफ़ायती और सस्ता है, अच्छा मुनाफा देता है, फसल उत्पादकता और गुणवत्ता में भी वृद्धि करता है, टिकाऊ खेती करने के लिए अच्छा है, आसानी से हम उपयोग कर सकते हैं, वनस्पति के कोषों को सीधा असर करता है, सुबह और शाम में उपयोग कर सकते हैं। बारिश के सीज़न में बारिश चालू बारिश में उस उसका उपयोग मत करें। निर्माण तिथि से दो साल पहले उसका उपयोग कर लेना चाहिए और बहुत ही अच्छा उसका रिजल्ट मिलता है। तो नैनो इफ़को यूरिया जो है वो पौधे के लिए, फसल के लिए और उत्पादन के लिए और पर्यावरण अनुकूल है, तो उसका ज़रूर से हमें उपयोग करना चाहिए।